टाइप टेन, एक व्यक्ति अपने कुल आय का एक बटे चार भाग खाने पर, दो बटे तीन भाग किराए पर तथा शेष छः सौ तीस रुपया अन्य वस्तुओं पर खर्च करता है तो उसके घर कितना किराया है? देखिए इस टाइप के सवाल को कैसे बनाते हैं। तो देखो ये पूछ रहा है घर का किराया कितना है, कहने मतलब घर, उसके घर कितना किराया है। अभी देखना इस, इसको बनाएँगे कैसे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका देखो आय को मान लेते हैं। आय मतलब समझते हो आमदनी। तो वो महीने में कमाता कितना है, देखो इसमें कुछ भी नहीं दिया है कि जो व्यक्ति है वो महीने में कितना कमा रहा है ये पता नहीं है, ठीक। तो जो महीने में जितना कमाएगा उसी में से हम खर्चा करेंगे। मान लो खाने में खर्चा करेंगे, मान लो कोई आदमी एक हज़ार कमाता है तो एक हज़ार कमा रहा है तो जो भी खर्चा होगा, मान लो खाने में खर्चा हो रहा है तो वो एक हज़ार में से ही होगा। और जैसे ये लिखा है खाने पर एक बटे चार भाग, तो वही एक हज़ार का ही एक बटे चार चौथा हिस्सा होगा। जैसे दो बटे तीन भाग क्या लिखा है, किराए पर लिखा है। ये ध्यान से देखना, ये क्या लिखा है, दो बटे तीन भाग किराए पर। तो जो एक हज़ार मान लो कमा रहा है तो उसी में से दो बटे तीन भाग होगा। इसी इस प्रकार आप समझ सकते हैं। सबसे पहले जैसे मान लो ये लिखा, मान लो कोई आदमी एक हज़ार कमाता है महीने में, ये उसकी आमदनी है, एक हज़ार महीने में कमा रहा है, तो यहाँ से वो खर्चा करेगा। जैसे ये लिखा है खाने पर एक बटे चार भाग, तो मान लो खाने पर वो खर्चा कर रहा है एक बटे चार भाग, तो क्या होगा इसका, एक हज़ार का चौथा हिस्सा मतलब एक बटे चार करना, ये कटाओगे तो चार दूनी आठ और दो बचेगा चार पंचे बीस, चार सौ नौ सौ, मतलब वो ढाई सौ रुपये क्या करेगा, खाने में खर्चा करेगा। वैसे लिखा है दो बटे तीन भाग किराए पर, तो क्या हो जाएगा, ये किराए का निकालोगे तो ये हो जाएगा एक हज़ार का ही होगा, तो एक हज़ार गुणा दो बटे तीन। तो इसको समझना है जो महीने में वो कमाएगा उसी का खाने में खर्चा करेगा और उसी का किराए में खर्चा करेगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक सौ एक हज़ार गुणा दो बटे तीन। वैसे ही लिखा है शेष छह सौ तीस रुपए अन्य वस्तुओं पर खर्चा करता है। शेष क्या कर रहा है, छह सौ तीस रुपए अन्य वस्तुओं पर खर्चा कर रहा है, तो उसके घर कितना किराया है। अभी देखो ये तो मैं मान के बनाया एक हजार रुपए, अब ये पता नहीं, तो देखो एक हजार की जगह हम क्या मान लेंगे, एक्स। तो एक्स मानेंगे तो क्या हो जाएगा, ये खाने की जगह में हो जाएगा एक्स गुणा एक बटे चार। जैसे आय को एक हजार माना तो उसकी जगह क्या मानेंगे, एक्स। तो उस हिसाब से ये क्या हो जाएगा, खाने वाला एक्स गुणा एक बटे चार ऐसे हो जाएगा। ये वाला क्या हो जाएगा, एक्स गुणा दो बटे तीन हो जाएगा।
तो यहाँ से अब देखो इसी को मानना है तो यहाँ पर इसको समझ लिए तो ये क्या हो गया देखो, ऐसे आप समझ लेना, यहाँ पर लिख लेना सबसे पहले आय बराबर मान लेना, देखो माना आय बराबर क्या मान लिए, एक्स रुपए, आय बराबर एक्स रुपए। अब देखो क्या कर रहा है, खाने में एक बटे चार, प्रश्न लिखा है ना, खाने में कितना, एक बटे चार, तो एक्स गुणा एक बटे चार मतलब ये हो जाएगा एक से कम एक्स और एक्स बटे चार। फिर उसके बाद वो किसमें खर्चा कर रहा है, किराए में, तो किराए में कितना लिखा है प्रश्न में देखो, किराए में दो बटे तीन, तो ये क्या हो जाएगा एक्स गुणा दो बटे तीन, तो ये हो जाएगा दो एक्स बटा तीन। फिर उसके बाद वो कितना बचा रहा है, शेष कितना बचा रहा है, छह सौ तीस, तो ये हो जाएगा शेष बराबर हो जाएगा कितना हो जाएगा छह सौ तीस रुपए। अब समझना ये जितना भी है तो आय का ही हिस्सा है, तो क्या हो जाएगा, आय बराबर हो जाएगा खाना प्लस किराया प्लस शेष। तो जो भी खाएँगे और किराए में देंगे और शेष बचेगा, सब आय में से ही तो बचेगा जितना आमदनी उसी में। तो आय बराबर हो जाएगा जो खाने में खर्चा किया और जो किराए में खर्चा किया और शेष, सब किसका हिस्सा है, आय का ही हिस्सा है। तो इसलिए इस प्रकार आप लिखेंगे। देखो आय बराबर कितना हो गया एक्स, खाने में कितना आया एक्स बटे चार, किराया कितना आया दो एक्स बटे तीन और शेष कितना बचा छः सौ तीस। बात समझ में आया? अब इसको हल कर लेना तो एक्स बराबर हो जाएगा, देखो इसको तिरक गुणा कर लेना तो ये कितना हो जाएगा तीन एक्स होगा और ये कितना हो जाएगा चार दूनी आठ एक्स और ये कितना हो जाएगा चार तिया बारह, छः सौ तीस को कुछ मत करना। अब देखो तो यहाँ से क्या हो गया, देखो आठ और तीन कितना हो जाएगा ग्यारह एक्स, तब ये हो गया एक्स बराबर ग्यारह एक्स बटे बारह प्लस कितना हो गया छः सौ तीस। अब इसको इधर पक्षांतर कर लेना, तब ये कितना हो जाएगा एक्स माइनस इसको इधर ले आना ग्यारह एक्स बटे बारह बराबर छः सौ तीस। यहाँ प्लस रहता है तो प्लस को उल्टा माइनस, यहाँ नीचे में एक लिख देना फिर तिरक गुणा हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह एक्स और माइनस क्या हो जाएगा ग्यारह एक्स बटे बारह एकम बारह बराबर छः सौ तीस। अब बारह में से ग्यारह गया एक एक्स और ये बारह कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो इस प्रकार इसको आप बना लिए, कितना हो गया बारह में से ग्यारह गया एक एक्स और ये हो जाएगा छः सौ तीस गुणा बारह, तो इस हिसाब से ये हो जाएगा बारह शून्य शून्य बारह तीन छत्तीस की छः तीन और बारह छक्के बहत्तर और तीन पचहत्तर, मतलब एक्स बराबर आ गया सात हजार पाँच सौ साठ रुपये। अब देखो एक्स उत्तर नहीं है, एक्स को हमने क्या माना था, देखो आय माना है, मतलब वो कितना कमा रहा है महीने में सात हजार पाँच सौ साठ रुपये कमा रहे हैं। लेकिन प्रश्न में पूछा क्या है, इसको देखना आप, प्रश्न में पूछा है उसके घर कितना किराया है, तो जो किराया वाला है ना उसमें रखना है। अगर पूछा रहता आय तो वही उत्तर होता, लेकिन पूछा क्या है, उसके घर कितना किराया है। तो किराया को हमने क्या माना था, देखो दो एक्स बटा तीन, यहाँ देखो किराया दो एक्स बटा तीन, तो इसी में रखना। तो इसलिए क्या हो जाएगा, मकान का जो किराया है, यहाँ पर देखो ये किराया क्या हो गया, दो एक्स बटा तीन, ये हो गया दो एक्स का मान कितना आया, सात हजार पाँच सौ साठ बटे तीन, इसको कटा देना तो ये कितना हो जाएगा, देखो यहाँ से कट जाएगा, ये दो हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन दूनी छः, एक तीन पंचे पंद्रह, तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य, आप इसको कटा लेना। तब ये कितना हो गया, दो शून्य शून्य, दो दूनी चार और दो पंचे दस और दो दूनी चार एक पाँच, पाँच हजार चालीस रुपये। ये क्या होगा, इसका आंसर होगा, मतलब किराया वो देगा पाँच हजार चालीस रुपये। देखिए टाइप टेन का प्रश्न अट्ठासी को मैंने अभी बनाया, आप इसी प्रकार नवासी और नब्बे को इसी प्रकार बना सकते हैं।